प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल परिवार में आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे Profit & Loss, जिसकी पांच क्लास पहले हो चुकी हैं, जिसमें हमने 40 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 41, किसी वस्तु को बेचने पर उस पर हानि विक्रय मूल्य की 2/3 है, तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। ये क्या बताया, विक्रय मूल्य की 2/3 है, तुलना किससे की जा रही है, विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस से। ठीक है, तो तुलना वाली राशि हमेशा नीचे मिलती है, और तुलना वाली राशि का पता क्या चलेगा, कौन सी तुलना वाली राशि, तो उसके साथ में का, की या से मिलेगा। ठीक है, तो ये क्या है, विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस, और ये क्या है, हानि। हमें निकालना क्या है, तो हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। हानि प्रतिशत ज्ञात करनी है। हानि कितनी है, 2। लाभ हानि की गणना हमेशा सीपी पे करते हैं। सीपी कितना हो जाएगा, देखो भी हमने वस्तु को 3 रुपये में बेचा है और 2 का नुकसान हुआ है, यानी सीपी कितना था, 5। भी 3 रुपये में बेचने से 2 का नुकसान हुआ, इसका मतलब दोनों जुड़ जाएंगे, तो सीपी कितना था, 5, यानी 5 की खरीदी थी, 3 में बेची, तभी तो 2 रुपये की हानि हुई। ठीक है, तो बटा में 5। निकालना क्या है, हानि प्रतिशत गुणा में 100% के लिए 5 से 20, 20 गुणा 2, 40% की हानि होगी। Option A. Question number 42, एक बेईमान दुकानदार अपना सामान क्रय मूल्य पर बेचता है, लेकिन 1 किलोग्राम के स्थान पर 900 ग्राम भार का इस्तेमाल करता है, इन वजन का इस्तेमाल करता है, उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। एक किलोग्राम का मतलब 1000 ग्राम, 1000 ग्राम एक किलोग्राम एक ही बात है, 1 किलोग्राम में 1000 ग्राम होते हैं, और 1 किलोग्राम के स्थान पे वो 900 ग्राम भार का इस्तेमाल करता है। भाई कोई ग्राहक 1 किलोग्राम की वस्तु लेने आता है तो उसको 900 ग्राम तोलता है, तो उसका लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो देखो भाई, लाभ हानि की गणना हमेशा कॉस्ट प्राइस पे करते हैं, ठीक है, सीपी पे। तो इसका सीपी क्या हो जाएगा ये देखो, क्योंकि उसके दुकान से सामान कितना निकला, लेने को 1 किलोग्राम आया यानी 1000 ग्राम, तो उसने दिया कितना, 900 ग्राम। हमें निकालना लाभ प्रतिशत, ठीक है। तो देखो कितना ग्राम कम दिया, 100 ग्राम, 100 ग्राम। उसकी दुकान से निकला कितना सामान, भाई 1 किलोग्राम तो नहीं निकला ना, कि दिया कितना है, 900 ग्राम, यानी 100 का बेनिफिट हो गया उसको, ठीक है, क्योंकि देना तो उसको 1000 ग्राम, दिया उसको 900 ग्राम, यानी 100 ग्राम का फायदा हुआ। कितने पे दिया, तो यही सामान है ना, ये तो दिया ही नहीं, दिया कितना है, 900 ग्राम, तो इस पे बटा में 900, प्रतिशत के लिए गुणा में 100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, 100 बटा नौ प्रतिशत। मिश्रित भिन्न में है तो ग्यारह निन्यानवे निन्यानवे, ग्यारह से एक बटा नौ प्रतिशत आ जाएगा। ठीक है, तो हमारे ऑप्शन में सौ बटा नौ प्रतिशत का लाभ होगा, option B. Question number forty three, एक व्यापारी एक किलोग्राम वाट के स्थान पर नौ सौ ग्राम वाट का प्रयोग करता है, तो वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, तो उसे कुल मिलाकर कितने प्रतिशत का लाभ होता है। एक व्यापारी एक किलोग्राम वाट के स्थान पे, एक किलोग्राम का मतलब हज़ार ग्राम, भी हज़ार ग्राम वाट का प्रयोग करता है, हज़ार ग्राम के स्थान पे नौ सौ ग्राम वाट का प्रयोग करता है और तब वस्तु को दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, तो उसे कुल मिलाकर कितने प्रतिशत का लाभ होता है। देखो भाई, हज़ार ग्राम उसके पास वस्तु है, दस प्रतिशत लाभ कमाएगा तो वस्तु कितनी हो जाएगी, दस प्रतिशत, इसका मतलब बढ़ जाएगी, प्लस दस प्रतिशत कर दो इसको, दस प्रतिशत बढ़ा दिया, यानी इसका दस प्रतिशत का मतलब कितना हो जाएगा सौ, तो हज़ार और सौ ग्यारह सौ, दस प्रतिशत बढ़ाने के बाद वस्तु कितनी हो जाएगी ग्यारह सौ ग्राम। वस्तु रियल में है एक हज़ार ग्राम, ठीक है, ग्राहक को देता है नौ सौ ग्राम, लेकिन दस प्रतिशत लाभ कमाएगा तो वस्तु की वैल्यू कितनी हो जाएगी ग्यारह सौ ग्राम, यानी वो जब इसको बेचेगा ना तो ग्यारह सौ ग्राम के बराबर बेचेगा, ठीक है, इसी वस्तु को। तो अब देखो उसको मिली कितनी नौ सौ ग्राम और वस्तु बना ली कितनी दुकानदार ने ग्यारह सौ ग्राम, तो कितना फायदा हुआ दो सौ ग्राम का। पूछा क्या है, लाभ प्रतिशत ज्ञात करें, लाभ प्रतिशत देखो कितना फायदा हो उसको दो सौ ग्राम का। दुकान से सामान कितना निकला नौ सौ ग्राम, वे दिया तो उसको नौ सौ ग्राम ही है ना, और उसने दुकानदार ने सामान बना कितना लिया था ग्यारह सौ ग्राम, तो इसका मतलब दो सौ ग्राम का उसको फायदा होगा। अब प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो सौ बटा नौ प्रतिशत का फायदा होगा। मिश्रित भिन्न में बदलेंगे तो नौ गुणा दो अठारह, फिर दो नौ गुणा दो अठारह, बाईस सही दो बटा नौ प्रतिशत, जो भी ऑप्शन में हो। तो हमारे पास है दो सौ बटा नौ प्रतिशत, option A. Question number forty four, एक व्यापारी चाय को चार प्रतिशत हानि पर बेचने का वादा करता है, लेकिन वह एक किलोग्राम के स्थान पर आठ सौ चालीस ग्राम भार का इस्तेमाल करता है। बताएं कि उसे कितना लाभ या हानि प्रतिशत इस सौदे में प्राप्त होगा। तो देखो भाई, चार प्रतिशत हानि, लेकिन क्या करता है वो एक किलोग्राम के स्थान पर आठ सौ चालीस ग्राम तोलता है। एक किलोग्राम का मतलब हज़ार ग्राम, भी कोई ग्राहक एक किलोग्राम वस्तु लेने आता है तो वो क्या करता है, 840 ग्राम तोलता है। बोलता क्या है कि मैं चार प्रतिशत हानि पर अपना चाय को बेचता हूँ। चार प्रतिशत हानि का मतलब देखो माइनस चार प्रतिशत हो जाएगा, माइनस इसका चार प्रतिशत निकालो कितना हो जाएगा चालीस, तो इसमें से चालीस घटा दो क्योंकि चार प्रतिशत हम कम कर रहे हैं, चालीस घटाएंगे तो नौ सौ साठ। इसका कहने का मतलब ये है कि कोई ग्राहक 960 ग्राम वस्तु लेने आएगा यानी चाय लेने आएगा तो मैं उसको 1000 ग्राम दे दूंगा, तो यानी मेरे को नुकसान होगा चार प्रतिशत। लेकिन ये ऐसा नहीं करता, क्या करता है ये 1000 ग्राम को लेने आता है तो उसके स्थान पर 840 ग्राम ही तोलता है। ठीक है, तो अब देखो लाभ होगा हानि होगा उसको। कोई ग्राहक एक किलोग्राम लेने आया, उसने तोला कितना 840 ग्राम, और पैसे कितने के लिए 960 ग्राम के, पैसे 960 ग्राम के लिए ना, और 960 ग्राम इसको देना कितना था 1000 ग्राम, तब उसको चार प्रतिशत हानि होती। लेकिन 1000 ग्राम दिया नहीं, कितना दिया 840 ग्राम। तो फायदा देखो 840 और 960, इनका अंतर कितना हो जाएगा 120 ग्राम, यानी 120 ग्राम कम तोलता है। कम तोलेगा तो उसको क्या होगा फायदा यानी लाभ। कितना होगा लाभ 120, किस पे होगा जो उसकी दुकान से सामान निकलेगा। सामान कितना निकला 840 ग्राम ही दुकान से बाहर गया ना सामान, 960 ग्राम तो गया ही नहीं, रियल में उसने इतना तोला है, तो इस पर 120 का लाभ हो जाएगा। प्रतिशत के लिए गुणा में 100, जीरो से जीरो, बारह सत्ते चौरासी, सौ बटा सात प्रतिशत का लाभ होगा। क्या चौदह सत्ते अठानवे, चौदह सी दो बटा सात प्रतिशत, दोनों ही ठीक है। ठीक है, कितना फायदा हुआ सौ बटा सात प्रतिशत का लाभ होगा, option C. Question number forty five, एक बेईमान दुकानदार दस प्रतिशत लाभ पर चावल बेचता है और साथ ही वजन में बीस प्रतिशत कम तोलता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत क्या होगा। भाई लाभ भी कमाता है दस प्रतिशत और बीस प्रतिशत सामान भी कम तोलता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत क्या होगा। भाई देखो हज़ार मान लो या सौ मान लो, क्योंकि बार ये तो है नहीं भी दो सौ ग्राम कम तोलता है या सौ ग्राम कम तोलता है, तो हम क्या करेंगे सौ ही मान लेते हैं। ठीक है, हज़ार मानो तो भी आंसर वही आएगा। मान लो एक बेईमान दुकानदार दस प्रतिशत लाभ पर चावल बेचता है, मैं उसका मूल्य कितना है सौ, दस प्रतिशत लाभ पर बेचा है तो कितना हो जाएगा प्लस दस, इसका दस प्रतिशत यानी दस, सौ में दस जोड़ेंगे तो एक सौ दस हो जाएगा। एक सौ दस रुपये में बेचना, लेकिन क्या करेगा वो बीस प्रतिशत कम तोलता है। जहाँ पे सौ ग्राम तोलना है तो वह क्या करेगा वो बीस प्रतिशत कम कर देगा, यानी अस्सी प्रतिशत तोलेगा। तो इसका अस्सी प्रतिशत निकालेंगे तो कितना आएगा अस्सी। ठीक है, भी कोई सौ ग्राम वस्तु लेने आता है कितना तोलता है वो अस्सी ग्राम, और पैसे कितने के लेता है एक सौ दस ग्राम के, तो कितना फायदा हुआ तीस ग्राम का। ठीक है, कुल लाभ प्रतिशत देखो, लाभ हुआ तीस का, किस पे हुआ लाभ, उसकी दुकान से सामान कितना निकला अस्सी ग्राम, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, जीरो से जीरो, चार से दो और चार से पच्चीस, पच्चीस गुणा तीन पचहत्तर बटा दो, यानी सैंतीस सही एक बटा दो या सैंतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत लाभ होगा। दोबारा देख लो एक बार, मान लो वस्तु सौ रुपये में खरीदी थी उसने, क्या करेगा दस प्रतिशत लाभ यानी एक सौ दस में बेचेगा, बेचेगा एक सौ दस में ही, लेकिन मान लो वस्तु सौ ग्राम है तो उस पर बीस प्रतिशत वो कम तोलता है, कितना तोलता है अस्सी ग्राम, यानी अस्सी ग्राम वस्तु तोली उसने, है कितनी उसके पास एक सौ दस ग्राम, यानी तीस ग्राम उसका क्या हुआ फ़ायदा। दुकान से सामान कितना निकला अस्सी ग्राम, तो अस्सी पे तीस फायदा, प्रतिशत के लिए गुणा में सौ, यानी सैंतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत का लाभ होगा, option A. Question number forty six, एक बेईमान व्यापारी अपने सामान, सामानों को क्रय मूल्य पर बेचने का वादा करता है, भाई जो क्रय मूल्य उसी पे बेचने का वादा करता है, लेकिन वह इस पर पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाता है। क्या वादा करता है भाई जो मैंने खरीदा उसी मूल्य पर बेचूंगा, फिर भी पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। बताएं कि वह एक किलोग्राम के स्थान पर कितना वजन तोलता है, यानी वजन कम तोलता है, तो कितना तोलता है ये पूछा है। तो देखो पच्चीस प्रतिशत लाभ कितना है पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत का वैल्यू क्या हो जाएगा एक बटा चार, पच्चीस बटा सौ करेंगे तो एक बटा चार, तो इसकी होल वैल्यू कितनी हो जाएगी चार और एक पाँच, यानी पाँच बटा चार, यानी पाँच ग्राम वस्तु है तो उसके स्थान पे क्या करेगा वो चार ग्राम ही तोलेगा। ठीक है, पाँच ग्राम के स्थान पर वो चार ग्राम तोलेगा, इसका मतलब ये है। ठीक है, पाँच ग्राम के स्थान पर चार ग्राम तोलेगा। बताएं कि एक किलोग्राम के स्थान पर कितना वजन तोलता है, एक किलोग्राम, तो ये क्या हमने पाँच ग्राम मान लिया।
एक किलोग्राम में हज़ार ग्राम, यानी पाँच की वैल्यू कितनी है? एक हज़ार, तो एक की वैल्यू कितनी आएगी? कितनी आएगी? दो, दो सौ। एक की वैल्यू कितनी आएगी? दो सौ, यानी इसका दो सौ गुणा है ये। बात वही है, गुणा दो सौ से कर लो या एक हज़ार को पाँच से भाग कर लो, कितना आएगा? दो सौ, यानी एक की वैल्यू कितनी आएगी? दो सौ, पाँच की वैल्यू हज़ार तो एक की वैल्यू दो सौ, तो इसको भी दो सौ से गुणा कर देंगे तो कितना आएगा? आठ सौ ग्राम। तो एक किलोग्राम के स्थान पर कितना तोलेगा? आठ सौ gram. Option C. Question number forty seven, एक दुकानदार सामान खरीदते समय बीस प्रतिशत लाभ तथा उन्हें बेचते समय तीस प्रतिशत लाभ कमाता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। ठीक है, इसका कंसेप्ट देख लो एक बार, उसके बाद शॉर्ट ट्रिक बता दूंगा। ठीक है, सामान खरीदते समय बीस प्रतिशत का लाभ, तो इसका मतलब भाई खरीदेगा तो सौ रुपये में, सौ रुपये में खरीदता है, लाभ कब होगा? एक सौ बीस रुपये का सामान। भाई सौ रुपये में एक सौ बीस रुपये का सामान खरीद लेगा। कहाँ से खरीदने गया दुकानदार सामान? सौ रुपये लेके गया और सामान कितने का लेके आया? एक सौ बीस का, यानी बीस प्रतिशत का फायदा हुआ उसको। फिर बेचते हुए तीस प्रतिशत का लाभ, यानी सौ रुपये का सामान बेचेगा एक सौ तीस रुपये में, सौ रुपये का सामान बेचेगा कितने में? एक सौ तीस रुपये में। हो गया ना फायदा भाई, सौ रुपये में एक सौ तीस का बेचेगा, ठीक है, और सामान कितने का उसके पास? एक सौ बीस का। सौ रुपये का सामान बेचेगा एक सौ तीस में और एक रुपये का सामान बेचेगा एक सौ तीस बटा सौ में। और निकालना क्या है, हमारे पास सामान कितना है? एक सौ बीस का, क्योंकि वो सामान कितना खरीद के ले आया था? सौ का, और ले आया कितने का था सामान? एक सौ बीस रुपये का खरीद के सौ रुपये में, तो बेचेगा भी एक सौ बीस का। तो देखो एक सौ बीस रुपये का सामान बेचेगा एक सौ तीस बटा सौ और गुणा में एक सौ बीस, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर दो, तेरह की और बारह की गुणा करेंगे तो बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस और बारह जोड़ देंगे, यानी गुणा कितने? एक सौ छप्पन रुपये में, एक सौ छप्पन रुपये में। रियल में उसके पास पैसा था कितना? सौ, और बेच दिया कितने का सामान? एक सौ छप्पन का, तो फायदा कितने का हुआ? लाभ एक सौ छप्पन माइनस सौ यानी छप्पन। प्रतिशत निकालना है तो देखो गणना सौ पे करनी है हमें, तो छप्पन बटा सौ गुणा में सौ, तो कितना आएगा? छप्पन प्रतिशत ही आएगा, तो यही प्रतिशत लगा दो, इन छप्पन प्रतिशत का लाभ हुआ। इस क्वेश्चन में हम ए बी फॉर्मूले का भी यूज कर सकते हैं, कैसे? A plus B plus A B बटा सौ, ठीक है, ये भी लग जाएगा इसमें। तो देखो पहले कमाया बीस का लाभ, फिर तीस का लाभ प्लस बीस गुणा तीस और बटा में सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लो, सभी प्लस के हैं तो जोड़ दो, बीस और तीस पचास प्लस दो गुणा तीन छः, यानी छप्पन प्रतिशत का लाभ होगा। दूसरा तरीका ये हो जाएगा। ठीक है, आंसर होगा option D. Question number forty eight, एक दुकानदार खरीदने व बेचने के लिए झूठे वजन का उपयोग करके दस प्रतिशत बेईमानी करता है, तो उसका कुल लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। भाई खरीद खरीदते टाइम भी दस प्रतिशत बेईमानी करता है वजन में, और बेचते समय भी दस प्रतिशत की बेईमानी करता है। तो देखो भाई खरीदते समय बेईमानी करेगा तो इसका मतलब सौ ग्राम के स्थान पे, ग्राम के स्थान पर प्राप्त करेगा। ये बेईमानी कर रहा है खरीदते समय तो ज़्यादा खरीदेगा क्योंकि उसको अब खुद को खरीदना है। तो सौ ग्राम के स्थान पर कितना खरीदेगा, दस प्रतिशत ज़्यादा, यानी एक सौ दस ग्राम खरीदेगा। यानी उसके पास वस्तु कितनी है अब, एक सौ दस ग्राम। अब उसको बेचेगा तो बेचते समय क्या करेगा, दस प्रतिशत की बेईमानी करेगा। तो देखो भाई सौ ग्राम बेचेगा तो इसका मतलब बेईमानी कैसे होगी, कम तो लेगा, यानी नब्बे ग्राम, नब्बे ग्राम बेचता है सौ ग्राम के स्थान पे, सौ ग्राम के स्थान पर। कोई सौ ग्राम लेने आएगा वस्तु, उसको कितनी देगा वस्तु, नब्बे ग्राम, और वस्तु उसके पास है कितनी, एक सौ दस ग्राम। देखो कितना लाभ कमाएगा। नब्बे ग्राम के स्थान पे बेचता है सौ ग्राम, एक ग्राम के स्थान पे बेचेगा सौ बटा नब्बे ग्राम, और वस्तु कितनी है उसके पास, एक सौ दस ग्राम। ठीक है, नब्बे ग्राम बेचता है सौ बट सौ ग्राम के स्थान पे, एक ग्राम बेचेगा सौ बटा नब्बे ग्राम के स्थान पे, ठीक है, और एक सौ दस ग्राम बेचेगा तो गुणा में एक सौ दस ग्राम। ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल, ग्यारह गुणा सौ, ग्यारह सौ बटा नौ ग्राम, यानी कोई ग्यारह सौ बटा नौ ग्राम वस्तु लेने आएगा तब वो ये एक सौ दस ग्राम बेचेगा। ठीक है, तो देखो वस्तु कितनी थी लेके आया था शुरू में, वो भी पैसे सौ ग्राम के देकर आया था, तो इसका मतलब अब वस्तु कितनी बना ली उसने, ग्यारह सौ बटा नौ ग्राम। तो देखो कितना लाभ हुआ, माइनस सौ, सौ गुणा नौ नौ सौ, ग्यारह सौ में से नौ सौ घटाएंगे दो सौ बटा नौ। प्रतिशत निकालना है तो प्रतिशत की गणना इस पे होगी सौ ग्राम पे, तो बटा में सौ करेंगे गुणा में सौ करेंगे, सौ पे ही गणना पहले से ही है तो इसलिए यहीं पे प्रतिशत लगा देंगे। सौ, दो सौ बटा नौ प्रतिशत का उसे लाभ होगा, option C. Question number forty nine, एक दूध विक्रेता ने लागत मूल्य पर दूध बेचकर पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए दूध में पानी मिला दिया, पानी और दूध का अनुपात कितना है? इस क्वेश्चन को सोल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।